Quickias, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। हमारे चैनल द्वारा लगातार NCERT क्लास और साथ साथ में NCERT आधारित क्वेश्चन आंसर भी हम लोग साथ में कर रहे हैं। क्लास 11 NCERT पॉलिटी में Indian polity के हम ओल्ड और न्यू NCERT दोनों से क्वेश्चन करेंगे जो जो 70 BPSC पेपर और UPPCS दोनों पूछे जा सकते हैं, क्योंकि अब NCERT आधारित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए हमें इसको बार बार करने की जरूरत है। तो हमारे चैनल द्वारा लगातार किया जा रहा है, इसको आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। पहला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है और ये पॉलिटी के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं लाया हूँ, जो क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है, लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। हमेशा याद रखिएगा, यहाँ सत्य कथन हमेशा याद रखना कि सत्य और असत्य क्या पूछा जा रहा है। ठीक है, पहला है ब्रिटिश शासन ने भारतीय स्वतंत्रता के प्रश्नों के समाधान हेतु एक तीन सदस्यीय कैबिनेट भारत भेजा था। बिल्कुल, तो कैबिनेट मिशन जो भारत आया था उसमें तीन सदस्य थे, Lord Pethick Lawrence, A B Alexander और जो है आपका जो है क्रिप्स थे। ठीक है, और लॉर्ड पैथिक लॉरेंस, तीन लोग थे। कैबिनेट मिशन ने भारत के नए संविधान की रचना हेतु एक संविधान सभा के गठन की सिफारिश की थी, तो बिल्कुल सही है। तो संविधान सभा की सिफारिश किसने किया था? तो कैबिनेट मिशन ने किया था। भारतीय संविधान निर्माण के लिए संविधान सभा के निर्वाचन के लिए जुलाई 1946 में चुनाव कराए गए थे, ये भी बिल्कुल सही है। तीनों ऑप्शन सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। तो इस तरह के क्वेश्चन अब बड़े बड़े पूछे जाएंगे, इसलिए इसको बहुत अच्छे से देखने और समझने की जरूरत है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है भारतीय संविधान सभा के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला है, इसकी पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, बिल्कुल सही है, और इसी दिन सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। सभा की पहली बैठक में मुस्लिम लीग के सदस्य अनुपस्थित मतलब उपस्थित नहीं थे, तो उपस्थित नहीं हुए थे, बिल्कुल सही है, ये भी बिल्कुल सही है। तो मुस्लिम लीग के सदस्य नहीं आए थे पहली बैठक में, दोनों सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, निम्न में से कौन से सदस्यों ने संविधान सभा में अल्पसंख्यक वर्गों का प्रतिनिधित्व किया था? तो इसमें कौन कौन से ऐसे लोग हैं जो अल्पसंख्यक वर्ग की ओर से जो संविधान सभा में शामिल हुए थे? पहला है जो है फ्रैंक एथनी, ये आपका ईसाइयों की ओर से शामिल हुए थे। इसके अलावा डॉक्टर एच पी मोदी, ये जो है आपका शामिल हुए थे जैन धर्म की ओर से। तो याद रखना ये अल्पसंख्यकों की ओर शामिल हुए थे, तो एक और दो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। ठीक है, तो एक और दो लोग शामिल हुए थे। इस तरह के क्वेश्चन भी अब पूछे जाने लगे हैं। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? सत्य है या नहीं है, इस पर हमेशा गौर करना है, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। तो सत्य नहीं है। पहला है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुल दो सौ चौरासी सदस्यों ने पारित संविधान पर अपने हस्ताक्षर किए थे, बिल्कुल सही है। संविधान भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, पूर्ण रूप से बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ बावन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद विधिवत निर्वाचित प्रथम राष्ट्रपति बने थे, बिल्कुल सही है। तो उपयुक्त में से कोई गलत नहीं होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र दिवस मनाए जाने का कारण क्या है? तो इस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि ये कांग्रेस के जो है इतिहास से जुड़ा हुआ है। और याद रखना 26 जनवरी उन्नीस सौ तीस को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। जब लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था तब निर्णय लिया गया था कि हर 26 जनवरी को हम स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे। तो पहला स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया था? 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। और इसी की याद में हमने जो है 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू किया और उसे गणतंत्र दिवस के रूप में हमने मनाना शुरू कर दिया। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट आपका प्रस्तावना के संदर्भ में दिए गए कथनों में से कौन से कथन असत्य हैं, मतलब इसमें कौन सा है जो असत्य है ये पूछा गया है। ठीक है, तो पहला है प्रस्तावना धर्मनिरपेक्षता और समाजवाद हमारे राष्ट्रीय लक्ष्य हैं, बिल्कुल सही है। प्रस्तावना में वर्णित शब्द शासन के आधारभूत सिद्धांत है, बिल्कुल सही है। स्वतंत्र प्रस्तावना में उल्लिखित सिद्धांतों पर नागरिकों की पूर्ण आस्था नहीं है, है आस्था है, ये गलत हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन को बहुत केयरफुली और बहुत सावधानी से पढ़ने की जरूरत है, नहीं तो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। ठीक है, अगला है आपका प्रस्तावना में भारत को एक गणराज्य घोषित किया गया, इस संदर्भ में कौन सा कथन इसकी पुष्टि नहीं करता है? तो गणराज्य का मतलब यह हो गया कि हमारे देश के जो राष्ट्रपति हैं, जो सर्वे सर्वा हैं, वो वंशानुगत ना होकर के निर्वाचित होंगे। लेकिन ऑप्शन सी कहता है राज्य के मुखिया की नियुक्ति वंशानुगत होती है, तो ये गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? यही होगा, क्योंकि यहाँ पुष्टि नहीं करता है, गलत पूछा गया है। जबकि राज्य का मुखिया निर्वाचित राष्ट्रपति होता है, बिल्कुल सही है। राज्य का मुखिया जनता द्वारा निर्वाचित व्यक्ति होता है, अप्रत्यक्ष रूप से बिल्कुल सही है। और गणराज्य के सभी नागरिक समान होते हैं, बिल्कुल सही है। जबकि आपकी इसमें सी जो है नहीं होगा, क्योंकि यहाँ नहीं पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान में समाहित किन विशेषताओं के कारण यह एक अनूठा संविधान बन गया है? तो ऐसी कौन सी विशेषता हमारे संविधान में है जिस कारण यह बिल्कुल अनोखा संविधान बन गया है? तो इसमें लोकतंत्र है, संघवाद है, मूल मूल अधिकार है और नीति निर्देशक तत्व सभी है, इसीलिए हमारा संविधान बिल्कुल अनूठा है, बिल्कुल अलग है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संघात्मक व्यवस्था भारतीय संविधान की एक महत्वपूर्ण विशेषता है, इस संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला है, संविधान में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है, बिल्कुल सही है। तो राज्यों का संघ है हमारा देश, ना कि जो है राज्य हमारे अलग नहीं हो सकते, इसीलिए ये राज्यों का संघ है, आर्टिकल एक में कहा गया है। इसमें सरकार की दोहरी संघ सरकार और राज्य सरकार पद्धति पाई जाती है, बिल्कुल सही है। इस प्रणाली में राज्य सरकार संघ सरकार से शक्ति प्राप्त करती है, ये नहीं, ये गलत हो जाएगा। राज्य सरकार और संघ सरकार दोनों शक्ति संविधान से प्राप्त करते हैं, ना कि जो है राज्य सरकार शक्ति केंद्र सरकार से प्राप्त करती है, ठीक है। तो दोनों के लिए संविधान में उल्लेख किया गया, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा तीसरा। तो इसका तीन नंबर यहाँ भी ये भी कट गया, ये भी कट गया और ये भी कट गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक और दो हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका, भारतीय संविधान में नागरिकता के बारे में क्या सही नहीं है, क्या सही नहीं है पूछा गया है। भारतीय संविधान में नागरिकता का प्रावधान भाग दो में किया गया, बिल्कुल सही है। भारतीय नागरिक नागरिक वह है जो अपने देश में अस्थायी रूप से रहता है, बिल्कुल सही है। किसी अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करने पर भी भारत की नागरिकता बची रहती है, नहीं चली जाती है, क्योंकि हमारे देश में एकल नागरिकता का प्रावधान है, ठीक है। तो सी ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि यह नहीं पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। जबकि एक चौथा ऑप्शन है, भारत सरकार कुछ प्रावधानों में किसी व्यक्ति की नागरिकता समाप्त कर सकती है, ये बिल्कुल सत्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और जो है सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला ऑप्शन है भारतीय संविधान के ला, के लागू 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास के होने के समय वे सभी व्यक्ति जो भारत में रह रहे थे वो इस तिथि से भारत के नागरिक माने गए, बिल्कुल सही है। कोई विदेशी व्यक्ति भी भारतीय नागरिक अर्जित नागरिकता अर्जित कर सकता है बशर्ते और भारत में पाँच वर्ष से अधिक समय से रह रहा हो तथा भारतीय संविधान के अनुसार कुछ शर्तों को पूरा करता हो, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। और आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक वीडियो के कमेंट में शेयर कर दूंगा, आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि जो है वहाँ पे सारे पीडीएफ ही आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन है आपका, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से किस पद पर विदेशी नागरिकों को नियुक्त नहीं किया जा सकता है बल्कि केवल भारतीय नागरिकों को ही नियुक्त किया जा सकता है। ऐसा इसमें कौन कौन से पद हैं जिसमें विदेशी नागरिकों की नियुक्ति नहीं हो सकती, केवल भारतीय नागरिकों की ही नियुक्ति हो सकती है, ठीक है। पहला है उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश, भारतीय संसद के सदस्य, राज्य विधानसभाओं के सदस्य, ठीक है। अब इनका अगर ऑप्शन हम देखें तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सभी। तो याद रखना जो जितने सभी सदस्य हैं ये सब जो है याद रखना ये भारतीय होने चाहिए, विदेशी नहीं होने चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट है आपका, भारत का एक नागरिक अपनी नागरिकता से वंचित हो सकता है यदि वह, मतलब कोई भी नागरिक की नागरिकता छीनी जा सकती है यदि, तो क्या हो सकता है, भारतीय नागरिकता का परित्याग करता है। अगर वो भारतीय नागरिकता का परित्याग करता है तब वंचित हो सकता है। स्वेच्छा से अन्य देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तब भी उसकी नागरिकता चली जाएगी। किसी अन्य देश के नागरिक से नागरिक से विवाह करता है तो ऐसा नहीं होगा, तब नागरिकता नहीं जाएगी। यदि व्यक्ति भारत सरकार की आलोचना करता है तभी नागरिकता नहीं जाएगी। तो सरकार की आलोचना करने पर और किसी दूसरे देश के नागरिक से विवाह करने पर नागरिकता नहीं जाती है। केवल नागरिकता का दोनों यही दो आधार है, एक और दो, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 1773 के नियमन, अधिनियमन या अधिनियमन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन की पहचान कीजिए। तो असत्य कथन की पहचान करना है और इस तरह के अधिनियम से जुड़े हुए क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन है, चूंकि यहाँ असत्य कथन पूछना है, ये बात ध्यान रखिएगा। इसके अंतर्गत कलकत्ता प्रेसिडेंसी में एक सरकार की स्थापना की गई थी, बिल्कुल सही है। इस अधिनियम, इस सरकार मतलब इस सरकार में गवर्नर जनरल और उसकी परिषद में चार सदस्य थे जो अपनी सत्ता का उपयोग संयुक्त रूप से करते थे, बिल्कुल सही है। इस, इसने ब्रिटिश ताज को बम्बई में एक उच्च न्यायालय की स्थापना, नहीं बम्बई में नहीं, कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था, तो तीसरा इसमें गलत हो जाएगा। इस अधिनियम ने गवर्नर जनरल तथा उसकी परिषद पर कई अंकुश लगा दिए थे, बिल्कुल सही है। तो केवल तीन इसका आंसर हो जाएगा, केवल तीन। क्यों? क्योंकि तीन नंबर इसमें गलत है, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी वो बम्बई में नहीं कलकत्ता में की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दिए गए अधिनियमों में कौन से अधिनियम चार्टर एक्ट के नाम से जाने जाते हैं? इसमें कौन कौन से हैं जो चार्टर एक्ट के नाम से जाने जाते हैं? तो पहला है आपका जो है 1833 का चार्टर एक्ट और अठारह का चार्टर एक्ट के नाम से जाने जाते हैं, उन्हें अधिनियम नहीं कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, बी और ए दोनों सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1861 के भारतीय परिषद अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है, इसे विचार करना है और यहाँ दिया गया है कि सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला है, इस अधिनियम ने गवर्नर जनरल की परिषद में 6 से 12 सदस्यों की वृद्धि की गई, जिसका कार्यकाल 2 वर्ष निर्धारित किया गया, बिल्कुल सही है। इस अधिनियम में उपबंध किया गया कि भारतीय विधान मंडल द्वारा पारित प्रत्येक प्रस्ताव पर सपरिषद भारत सचिव के माध्यम से महारानी की स्वीकृति आवश्यक है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। नेक्स्ट आपका भारत, ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा की गई थी? तो पहली बार मुसलमानों को जो 1909 के भारत परिषद अधिनियम में अलग से पृथक निर्वाचन व्यवस्था दे दी गई थी और यहीं से सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था शुरू हो गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 1909, अर्थात डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत केंद्रीय विधानमंडल की संरचना में किस प्रकार का परिवर्तन किया गया? ये बहुत महत्वपूर्ण अधिनियम है, इसको बहुत अच्छे से देख समझने की जरूरत है। पहला आपका क्या किया गया, द्विसदनात्मक विधानमंडल का सृजन किया गया, बिल्कुल। तो विधानसभा विधान परिषद 1919 के अधिनियम में ही बनाया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। और प्रांतों में द्वैत शासन भी लागू किया गया था 1919 के अधिनियम के द्वारा। नेक्स्ट आपका भारत शासन अधिनियम 1919 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन की पहचान कीजिए, ठीक है।
देखो जो मैंने आपको बताया वही लिखा है। प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैत शासन की व्यवस्था की गई, बिल्कुल सही है। मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल दिया गया था, नहीं, मुसलमानों को 1909 में दिया गया था, ना कि 1919 में दिया गया था, ठीक है। तो दूसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो दो नंबर यहाँ भी है, दो नंबर यहाँ भी है, दो नंबर यहाँ भी है, ऑप्शन कट गया, तो इसका आंसर अपने आप क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। एक और तीन, केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायी शक्ति का हस्तांतरण किया गया था, तो एक और तीन दोनों सही होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन अगर हमें आंसर पता हो तो इस तरह के आंसर निकालने में जो है हमें काफ़ी सुविधा हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका, भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किससे किसमें उल्लिखित अधिनियम पर आधारित है? तो केंद्र और राज्य के बीच जो शक्तियों का विभाजन किया गया था वो किस अधिनियम में किया गया था? तो 1935 के अधिनियम में किया गया था, इसमें संघ सूची, प्रांत सूची और जो है समवर्ती सूची का प्रावधान पहली बार 1935 के अधिनियम में किया गया और केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों को विभाजित किया गया था, तो 1935 का अधिनियम, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट आपका 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियां किसको दी गई थी? तो अवशेष शक्तियां उसे कहते हैं जिसका उल्लेख संविधान में नहीं होता है, जैसे परमाणु ऊर्जा, अंतरिक्ष विभाग, ये सब अवशेष शक्तियां होती हैं और ये हमेशा केंद्र के पास होती थी। लेकिन 1935 के अधिनियम के अनुसार किसके पास पास थी ये? तो ये गवर्नर जनरल के पास थी, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट आपका भारतीय शासन अधिनियम 1935 के संबंध में निम्नलिखित कथन विचार कीजिए और सही कथन की पहचान कीजिए, ठीक है। पहला ऑप्शन जो है लिखा है इस अधिनियम में 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां थीं, ठीक है। तो 10 अनुसूचियां थीं, ठीक है, और इस अधिनियम में 321 अनुच्छेद थे, ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो याद रखना इसमें जो है पूछा गया कौन सा सत्य है, ठीक है। तो याद रखना इसमें जो है, याद रखना ये आपका नहीं होगा क्योंकि 8 अनुसूचियां थी, 10 अनुसूचियां नहीं थी। पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा, तो पहला ऑप्शन यहाँ भी है और यहाँ भी दोनों ऑप्शन कट गए। इसके द्वारा भारत में सर्वप्रथम संघीय शासन प्रणाली का प्रस्ताव किया गया था, बिल्कुल सही है। इस अधिनियम में जो है शासकीय कार्यों में 3 सूचियां, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची विभाजित किया गया था, बिल्कुल सही है। संघ सूची में शामिल विषयों की संख्या अट्ठावन थी, बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, 2, 3 और 4, ठीक है। नेक्स्ट आपका भारतीय शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत कोई विधेयक उस समय तक अधिनियम नहीं बन सकता था जब तक कि वह, ठीक है, जब तक कि वह दोनों सदनों द्वारा पारित और गवर्नर जनरल द्वारा स्वीकृति न हो जाए तब तक अधिनियम नहीं बन सकता था 1935 के अधिनियम में, और आज भी ऐसा है, ठीक है। जब कोई भी जो है विधेयक तब तक अधिनियम नहीं बन सकता है जब तक लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदन द्वारा पारित न कर ले जाए और राष्ट्रपति सिग्नेचर न कर दें आर्टिकल 111 के तहत, तब तक वो अधिनियम नहीं बन सकता है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका बी।
नेक्स्ट आपका, निम्न में से कौन सा कथन भारतीय संविधान की एक प्रमुख विशेषता संसदीय व्यवस्था को सही निरूपित नहीं करता है? तो हमारे यहाँ ऐसी कौन सी व्यवस्था इसमें ऑप्शन में है जो संसदीय व्यवस्था को निरूपित नहीं करता है? पहला ऑप्शन है संघात्मक संसदात्मक व्यवस्था में संसद की प्रधानता हो रहती है, बिल्कुल सही है। भारत में संसदात्मक सरकार की व्यवस्था है, बिल्कुल सही है। इसमें शासन का संचालन वस्तुतः मंत्रिपरिषद द्वारा किया जाता है, बिल्कुल सही है। मंत्रिपरिषद विधायिका के प्रति अनुत्तरदायी होती है, मतलब उत्तरदायी नहीं होती है, गलत हो जाएगा। मंत्रिपरिषद जो है विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है, क्योंकि यहाँ इनमें से नहीं पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट आपका 1935 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत स्थापित संघीय न्यायालय के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? इसमें कौन सा असत्य है ये पूछा गया है, ठीक है। पहला है संघीय न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश सहित अधिकतम छह न्यायाधीश होते थे। 1935 के अधिनियम की बात हो रही तो गलत हो जाएगा, एक न्यायाधीश और दो अन्य न्यायाधीश होते थे। संघीय न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय था जिसे अपनी अवमानना लिए दंड देने की शक्ति प्राप्त थी, बिल्कुल सही है। तो जो कोर्ट का आदेश नहीं मानता है उसे अवमानना कहते हैं, तो याद रखना ये आप ये इसमें था, तो इसका जो आंसर है, क्योंकि यहाँ नहीं असत्य पूछा गया तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एक, केवल एक होगा जो गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 1935 के भारत शासन अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्वितीय द्विसदनीय विधानमंडलों की स्थापना के संदर्भ में कौन सा सही है? तो 1935 के अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्विसदनीय व्यवस्था जब अपनाई गई थी, वहाँ लागू की गई थी वहाँ पे, तो उसके बारे में पूछा गया। तो पहला है इस अधिनियम द्वारा छह प्रांतों में द्विसदनीय विधान मंडल की व्यवस्था की गई थी, बिल्कुल सत्य है, ठीक है। तो यही इसका सही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो पूछा गया है वो पूछा गया सत्य पूछा गया। तो यह छह प्रांतों में द्विसदनीय विधानमंडल बनाया गया था, ठीक है। वो छह प्रांत कौन कौन से थे? तो याद रखना वो छह प्रांत में संयुक्त प्रांत, उड़ीसा, बिहार, मध्य प्रांत और मद्रास थे, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा एक, ठीक है। नेक्स्ट आपका ब्रिटिश मंत्री मंडलीय समिति द्वारा प्रस्तुत योजना के अनुसार अंतरिम सरकार में किनके प्रतिनिधि या प्रतिनिधियों को शामिल किया जाना था? तो अंतरिम सरकार में किसे शामिल करना था, यह ऑप्शन पूछा गया है। तो कांग्रेस को, मुस्लिम लीग को, ईसाई, भारतीय ईसाइयों को, सिखों को, पारसी समुदाय को, सबको शामिल करना था। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। तो अंतरिम सरकार बनाई गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका माउंटबेटन योजना। माउंटबेटन योजना को तीन जून योजना भी कहते हैं। तो लिखा है माउंटबेटन योजना के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन की पहचान कीजिए, ठीक है। पहला जो ऑप्शन है भारत के विभाजन की योजना को माउंटबेटन योजना के नाम से भी जाना जाता है, बिल्कुल सही है। तो माउंटबेटन योजना के तहत भारत को आज़ादी भी मिली थी और भारत का विभाजन भी हुआ था, ये बिल्कुल सत्य है।
इस योजना के अंतर्गत विवादग्रस्त चार प्रांतों असम, बंगाल, पंजाब तथा उड़ीसा का विभाजन किए जाने का प्रावधान था, नहीं, ये गलत हो गया है। असम के सिलहट क्षेत्र में विभाजन का निर्णय जनमत द्वारा किया जाएगा, ये बिल्कुल सही है। तो सिलहट असम में था, जिसको आज बांग्लादेश में दे दिया गया है, आज बांग्लादेश का हिस्सा है, उस समय पूर्वी पाकिस्तान का हिस्सा था। तो यहाँ पे जनमत संग्रह कराया गया था और यहाँ के लोगों से पूछा गया था कि तुम भारत में शामिल होना चाहते हो या पाकिस्तान में, तो ये लोग पाकिस्तान में शामिल हो गए थे, इसलिए सिलहट को दे दिया गया था जो है बांग्लादेश को, जो क्या कहते हैं पूर्वी पाकिस्तान को, जो आज बांग्लादेश में स्थित है। ठीक है, तो जो इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, एक और तीन हो जाएगा, एक और तीन सही है। नेक्स्ट है आपका भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस कौन सा प्रावधान शामिल नहीं था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस के अधिनियम में कौन सा प्रावधान शामिल नहीं था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। और चूंकि यहाँ पे शामिल नहीं था तो इसलिए इसको चुनने में बहुत सावधानी बरतनी पड़ेगी। पहला ऑप्शन है भारत और पाकिस्तान दो स्वतंत्र अधिनियम, दो स्वतंत्र अधिराज्यों की स्थापना की जाएगी, ये बिल्कुल सत्य है। देसी रियासतों को भारत और पाकिस्तान किसी भी रियासत में मतलब शामिल होने का उनको छूट दी गई थी, किसी भी देश में शामिल हो सकते हैं, बिल्कुल सही है। जनजातीय क्षेत्रों पर ब्रिटिश शासन का नियंत्रण बरकरार रखा गया था, बिल्कुल गलत है, पूरा देश आज़ाद हुआ था। ठीक है, ये तीसरा नंबर नहीं होगा। भारत या पाकिस्तान दोनों अधिराज्यों को कॉमनवेल्थ से अलग होने की छूट दी गई थी, बिल्कुल सत्य है। इसका आंसर केवल क्या हो जाएगा, केवल तीन हो जाएगा। जो जनजातीय क्षेत्र थे वो ब्रिटिश शासन के नियंत्रण में नहीं थे, वो भी आज़ाद हो गए थे क्योंकि पूरा भारत आज़ाद हुआ था। ठीक है, तीसरा आंसर हो जाएगा केवल तीन। नेक्स्ट आपका उन्नीस सौ उनचास में अंगीकृत भारतीय संविधान मुख्यतः किस अधिनियम से प्रभावित था? तो उन्नीस सौ उनचास में जब संविधान को अंगीकृत किया गया था छब्बीस नवंबर को, तो किस अधिनियम से प्रभावित था? तो उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम से प्रभावित था। और उन्नीस सौ पैंतीस अधिनियम की सत्तर परसेंट चीज़ें हमारे संविधान में आज भी मौजूद हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कथन कारण के क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो पहला है आपका, संविधान केवल सरकार की शक्तियों को नियंत्रित करने वाले नियमों और कानूनों का ही नाम है। नहीं, संविधान केवल सरकार की शक्तियों के लिए नहीं होता है, जनता के कल्याण के लिए भी काम करता है। तो पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। संविधान, क्योंकि संविधान सरकार को ऐसी शक्तियां देता है जिससे वह समाज की सामूहिक भलाई के लिए काम कर सके, तो सही हो जाएगा। तो ए गलत है और आर सही हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और जो है सत्य असत्य कथन की पहचान कीजिए। इसमें पूछा गया कथन अस, मतलब कौन सा ऐसा कथन है जो सत्य नहीं है, तो इसका मतलब ये हुआ असत्य कथन हो गया। ठीक है, लिखा है आपका, अधिक कठोर संविधान परिवर्तन के दबाव में नष्ट हो जाते हैं, ये बिल्कुल सत्य है। यदि संविधान अत्यधिक लचीला है तो समाज को सुरक्षा और पहचान दे सकता है। ठीक है, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगर बहुत लचीला होगा तो समाज को सुरक्षा नहीं दे पाएगा, वो जल्दी जल्दी परिवर्तन हो, होता रहेगा। ठीक है, तो याद रखना, इसलिए हमारे संविधान को न अधिक कठोर और न ही अधिक लचीला कहा जाता है, तो ऑप्शन बी गलत हो जाएगा।
दो नंबर, एक अच्छा संविधान प्रमुख मूल्यों की रक्षा करने और नई परिस्थितियों के अनुसार स्वयं को ढालने में संतुलन रखता है, बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका केवल दो, केवल दो गलत है क्योंकि असत्य पूछा गया, तो इसका आंसर हो जाएगा दो, ठीक है। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन सा इस बात की धारणा को स्पष्ट करता है कि संविधान की प्रामाणिकता संसद से अधिक है? ऐसी कौन सी धारणा इसमें ऐसी है जो यह संविधान की प्रामाणिकता संसद से अधिक है? ठीक है, तो संसद से अधिक प्रामाणिकता संविधान की है, जिसका कौन व्याख्या करता है? पहला है संसद के अस्तित्व में आने से कहीं पहले संविधान बनाया जा चुका था, बिल्कुल गलत है। पहले संविधान बना है तब संसद बनी है। संविधान के निर्माता संसद के सदस्यों से कहीं अधिक बड़े थे, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं था। संविधान यह बताता है कि संसद कैसे बनाई जाए और उसकी शक्तियां तथा उसकी सीमाएं क्या होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। तो संविधान ही बताता है कि संसद कैसे बनेगी और उसकी शक्तियां क्या-क्या होंगी, क्या सीमाएं होंगी। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका सी। तो बहुत सावधान तरीके से इसको पढ़ना है, इसलिए बड़े-बड़े क्वेश्चन लाए गए हैं कि जिससे आपके क्वेश्चन बिल्कुल हल हो जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके कथन और कारण के हैं। लिखा है भारत का संविधान सबसे अधिक लंबा है, ठीक है, क्योंकि मौलिक अधिकारों का अध्याय अमेरिकी संविधान के मॉडल से लिया गया है। याद, याद रखना दोनों बातें सही हैं, लेकिन दोनों की व्याख्या नहीं हो रही है, अलग-अलग व्याख्या हो रही है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ए और आर दोनों सही है, लेकिन ए आर की सही स्पष्टीकरण व्याख्या नहीं कर रहा है। कथन दोनों सही है, कारण भी सही है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन की पहचान कीजिए। इसमें असत्य कथन की पहचान करनी है। राष्ट्रीय पहचान की अवधारणा अलग-अलग संविधान में अलग-अलग तरीकों से की होती है, बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान जातीयता और या नस्ल को नागरिकता के आधार के रूप में मान्यता देता है, बिल्कुल नहीं देता है। हमारे यहाँ जातीयता और नस्ल के आधार पर नागरिकता को आधार नहीं बनाया गया है, ठीक है। तो याद रखना इसका आंसर जो है बी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, दो नंबर। तो इसका आंसर हो जाएगा केवल दो, ये गलत हो जाएगा क्योंकि असत्य पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें कौन सा ऐसा है जो सुमेलित नहीं है? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति कमेटी के अध्यक्ष थे, बिल्कुल सही है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष थे, बिल्कुल सही है। टी टी कृष्णामाचारी संविधान संविधान सभा के उपाध्यक्ष थे, गलत हो जाएगा, वो जो है प्रारूप समिति के सदस्य थे। कौन? टी टी कृष्णामाचारी। और के एम मुंशी प्रारूप समिति के जो है सदस्य थे, बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। नेक्स्ट आपका भारतीय संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन की पहचान करनी है, ठीक है। पहला है आपका भारतीय संविधान सभा ने उद्देश्य प्रस्ताव को 22 जनवरी 1947 को पारित किया था, बिल्कुल सही है, ठीक है। ये उद्देश्य प्रस्ताव को उसी समय पारित किया गया था, ठीक है। दूसरा है उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा में इसको जो है दिया गया भाषण था, बिल्कुल सही है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है।
तो पेश किया गया था नेहरू द्वारा पहले और पारित किया गया बाद में। आगे लिखा है, संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त निम्न शब्दों को उनके सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। पहले कौन सा होगा और बाद में कौन सा होगा, ऐसे क्वेश्चन आप बहुत ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं, ठीक है। तो पहला कौन शब्द होगा? तो पहला होगा सार्वभौमिक, दूसरा होगा समाजवादी, फिर उसके बाद आएगा पंथ निरपेक्ष और फिर लास्ट में होगा प्रजातांत्रिक, ठीक है। तो प्रस्तावना में इन शब्दों को हमें सजाना होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो कंफ्यूजन वाले होते हैं, इसलिए इनको बहुत केयरफुल याद कर लेना है। आगे लिखा है, संविधान की प्रस्तावना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन की पहचान कीजिए, ठीक है। तो लिखा है, भारतीय संविधान के बुनियादी मूल्यों की झलक प्रस्तावना में मिलती है, बिल्कुल सत्य है। तो प्रस्तावना में बुनियादी मूल्यों की झलक मिलती है हमारे संविधान के। प्रस्तावना को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है, ये बिल्कुल सत्य है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान की उद्देशिका, उद्देशिका मतलब प्रस्तावना, आगे क्या लिखा गया है, ठीक है। पहला है, संविधान का भाग है किंतु कोई विधिक प्रभाव नहीं रखती है, बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है। संविधान का भाग नहीं है और कोई विधिक प्रावधान नहीं रखती है, बिल्कुल ये भी गलत हो जाएगा। संविधान का भाग है और ऐसा ही विधिक प्रावधान रखती है जैसा कि उसका कोई अन्य भाग हो, ये भी नहीं होगा। संविधान का भाग है किंतु उसके अन्य भागों से स्वतंत्र होकर के उसका कोई विधिक प्रावधान नहीं किया गया है, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। नेक्स्ट आपका, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है? किस प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख हमारे जो है प्रस्तावना में किया गया है, ठीक है। याद रखना ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, उपासना की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता और विश्वास की स्वतंत्रता, ये पांचों स्वतंत्रता हमारे प्रस्तावना में दी गई हैं। तो ये इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। यही पांच प्रकार की स्वतंत्रता हमारी प्रस्तावना में है। एक क्वेश्चन कई बार आया भी है, इसलिए इसको बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लोकतंत्र से अभिप्राय एक ऐसी व्यवस्था से है जहां सरकार जो है असत्य कथन की पहचान करना है, उसके आगे जोड़ देना है, ठीक है। जहां सरकार, ठीक है, तो सरकार क्या जनता द्वारा निर्वाचित होती है, बिल्कुल सत्य है। अपने कार्यों के लिए जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है, उत्तरदायी होती है, तो दो नंबर गलत हो जाएगा। दो नंबर यहाँ भी है, दो नंबर यहाँ भी है, दो नंबर यहाँ भी है, तीनों ऑप्शन कट गए तो अपने आप इसका आंसर क्या निकल गया, सी। लेकिन फिर भी हम पढ़ देते हैं। एक निश्चित अंतराल के पश्चात निर्वाचित होते हैं, बिल्कुल सही है। जनता को स्वतंत्रतापूर्वक तथा न्यायपूर्ण तरीके से मतदान का अधिकार प्रदान किया गया, बिल्कुल सही है। तो एक, तीन और चार सही हो जाएगा, ठीक है। तीसरा के आंसर हमें निकालने पड़ते हैं। नेक्स्ट आपका, भारतीय संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। इसमें पूछा जा रहा है कौन सा कथन सही है। पहला है आपका, जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत जो है ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंततोगत्वा उद्देशिका बना, बिल्कुल सही है। इस दूसरा है इसकी प्रकृति न्याय योग जुडिशिएबल नहीं है, बिल्कुल ये भी क्या है, ये भी बिल्कुल सत्य है। इसका संशोधन नहीं किया जा सकता है, इसमें संशोधन किया जा सकता है, तो ऑप्शन ये गलत हो जाएगा। संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता है, बिल्कुल सत्य है, इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, एक दो और चार, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किसका उल्लेख नहीं किया गया है? तो याद रखना हमारी जो प्रस्तावना है उसमें तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, उसमें धार्मिक न्याय की बात नहीं की गई है। तो प्रस्तावना में पांच प्रकार की स्वतंत्रता जो मैंने आपको ऊपर बताया और तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक न्याय, धार्मिक न्याय की बात नहीं की गई, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं किया गया, अभी मैंने आपको बता दिया था। तो विचार की स्वतंत्रता है, विश्वास की स्वतंत्रता है, विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता है, लेकिन आर्थिक स्वतंत्रता का उल्लेख हमारी प्रस्तावना में नहीं किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट आपका, भारतीय संविधान की कौन सी विशेषता अद्वितीय है? अद्वितीय विशेषता कौन सी है, ये पूछा गया है, ठीक है। तो याद रखना भारतीय जनता द्वारा निर्मित है, विभिन्न संविधानों का प्रभाव है हमारे संविधान पर, गणराज्य है, जनता की संप्रभुता है, विस्तृत संविधान है, सभी है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान ब्रिटिश संविधान से प्रेरित नहीं है? मतलब ऐसा कौन सा प्रावधान है जो ब्रिटेन के संविधान से नहीं लिया गया है, ठीक है। तो सरकार का संसदीय स्वरूप तो लिया गया है, अवशिष्ट शक्तियों का सिद्धांत ये नहीं लिया गया है, ये अमेरिका से लिया गया है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता ये भी अमेरिका से लिया गया है, तो दो और तीन नहीं होगा। कानून निर्माण की विधि और कानून के शासन का विचार लिया गया है, तो दो और तीन नहीं लिया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किसका है? तो उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम का है। उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम की सत्तर परसेंट चीजें हमारे संविधान में हूबहू ले ली गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में नागरिकों के संप्रभु होने अथवा देश की जनता की संप्रभुता से आशय क्या है? ठीक है, ये पूछा गया है। तो पहला है, भारतीय जनता को मौलिक अधिकार प्राप्त है? नहीं। भारतीय जनता को वोट देने का अधिकार प्राप्त है? बिल्कुल नहीं। देश की सर्वोच्च सत्ता भारतीय जनता में अंतर्निहित है, बिल्कुल सत्य है, क्योंकि याद रखना जो जनता ही तय करती है कि शासन कौन करेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व संविधान की एक प्रमुख विशेषता है, ये बिल्कुल सत्य है। उन्नीस सौ पैंतीस के भारतीय शासन अधिनियम में उल्लेखित निर्देशक पत्र के बिल्कुल समान है, तो बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि यह जो लिया गया है ये आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। नीति निर्देशक तत्व ये उन्नीस सौ पैंतीस से इसका कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ सत्य पूछा गया तो केवल एक सही होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। तो ये पचास क्वेश्चन मैंने करा दिया है Indian polity के। इसी तरह के क्वेश्चन मैं लगातार लाता रहूँगा।
हर सब्जेक्ट के लाता रहूँगा और जिससे आपका सारा कॉन्सेप्ट तैयार हो जाए और आपका बिल्कुल तैयारी अच्छे से हो जाए BPSC का, UPPCS का, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.